गुड मॉनिं ग्लास यह जो एक्टिविटी आपके सामने 9.3 यह कुछ क्या करना है मिट्टी में पानी मिलाकर क्या हो चीजे बनागे देखने इंपार्स वगरा किस मिट्टी कैसे बनते हैं तो यह आप घर पे कर सकते हैं तो इस एक्टिविटी को हम छोड़ते हैं थोड़ा कितना पानी अबसॉब कर सकते हैं उनकी रिटेनिक पावर रिटेनिक पावर ऑफ सॉइल ऑफ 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 फन्यूमिंग वाटर ठीक है देखें बूजोएं पहिली मार्क तू डिफरेंट स्क्वार्स 50-50 सेंटिमेटर इच वन अन दे फ्लोर अं दिर हाउस और अधर अधर उ you know lib Dean do to speak up a cot लिफ एक अधर आए थे लिफ ख़न फचावर एंड रिटेन रिटेनिक पानी घ़र जो बना रिटेक रिटेनिक वहाँ पार ने पच्रा पानी अबसॉब के सैक्वार्स फ्लोर थाू पात्या है लगेनि किकर टो बने की तर डिए सेंटिमेटर ठायर वरें अब इसको समझने के लिए एक अक्टिविटी परफॉर्म करके देखते हैं देखते हैं एक्टिविटी एक्टिविटी डिवाइड यॉरसल्फ इंटो थी टीम आप अपनी टीम बनाएं नेम A, B and C यू विल बी फाइंदिंग आउट How fast the water passes down the soil You will need a hollow cylinder or pipe इसके लिए आप टीम बनाएंगे आपको एक hollow cylinder आपके नेड होगी Ensure that each team uses pipes of the same diameter ये धान रखना कि हर team same diameter के pipes use करें ठीक है ना एक लंबा pipe लिए इसके तीन टुकटे कर लें ठीक है तो सब टीमों में तीमों में डवाइड कर दें Some suggestions for obtaining such a pipe ठीक है pipe कहां से लें If possible get a small tin can and cut its bottom Tin can वगर लें इनके bottoms को कट करतें PVC pipe भी आप ले सकते हैं ठीक है pipe top ले सकते हैं नली वगर आप समझ गहा होगी मेरी बात At the place where you collect the soil Place the pipe about 2 cm deep in the ground Power 200 ml water in pipe slowly For measuring 200 ml water You can use any empty 200 ml bottle अब आपको क्या करना है 2 cm pipe को अंदर दक डालना है डाल दिया 200 ml water measure करके आपको उस मिटी में डालना है ठीक है When all the water has percolated जब पूरा का पूरा पानी उसमें percolate हो जाए याएंगी नीचे पहुंच जाए Leaving the pipe empty Pipe को अब खाली छोड़ दे Note the time again Be careful not to let the water spill over the run down or the outside of the pipe while powering जब आप पानी डाल रहे हो तो जो pipe है जो पानी है pipe की दर्वदर से ना निकले इसका ध्याल लगे अब percolation rate को calculation करने का एक formula भी है Percolation rate Amount of water आपने कितना water लिया है और नीचे percolation time Amount of water होता है milliliter में और time आपका minutes में ठीक है जो आपका answer निकल का हैगा उसकी units जो बनेंगे न वह होगी dash milliliter per minute ठीक है for example suppose that for a certain sample it took 20 minutes to 200 ml to percolate कि भी एक छोटा सा example लें तो एक 20 minute लगते हैं 200 ml water को percolate होने में यानकी मटी इसके absorb करने में तो उसका answer गाने के लिएगा amount of water 200 उसका time कितना लगा 20 अब 200 को आप 20 से cut करेंगे तो 10 से 10 आगया तो 10 ml per minute यह क्या आगई उस मिट्टे की percolation rate आगई ठीक है तो यह आगए आपको percolation rate समझ में वापस में आपको समझा देता हूं percolation rate क्या होता है किसी भी मिट्टे की पानी के absorb करने की capacity ठीक है वो उसकी percolation rate क्या लाती है यहाँ पर percolation rate निकालने के एक formula दे रखा है वो क्या है percolation rate is equals to amount of water upon percolation time और इसकी unit होती है milliliter पर minute ठीक है बिच्चों आप इसको एक formula को learn करें इस सवाल को करके देखें और इस पूरी एक्टिविटे को आपस से पढ़ें और इससे पहली भी एक और एक्टिविटे उसको भी एक बार पढ़के देखें और इसके बाद हम और इसकी सेरा में और इससे मैं। आपक अपक बार ओकटी हुक्थे एकσι ऑातली केरें है निय सक्किकष़ है और इससे से सप्क आपके ड़ लोलास झाल झाल